नमस्कार। मन समर्पित, तन समर्पित और यह जीवन समर्पित, चाहता हूँ देश की धरती तुझे कुछ और भी दूँ। कवि रामावतार त्यागी की ये पंक्तियाँ यशस्वी संपादक माणिकचंद्र वाजपेयी के जीवन व्यक्तित्व पर सटीक बैठती हैं। माणिकचंद जी को सब प्रेम और आदर से मामा जी कहकर संबोधित करते थे। उन्होंने अपने ध्येय की साधना में सर्वस्व न्यौछावर कर दिया था। उनका जीवन आज की पीढ़ी के लिए संदेश बन गया है। सादगी, सरलता, निश्चलता के पर्याय मामा जी ने अपने मौलिक चिंतन और धारदार लेखनी से पत्रकारिता में भारतीय मूल्यों एवं राष्ट्रीय विचार को प्रतिष्ठित किया। मामा जी ने कभी भी पत्रकारिता को एक प्रोफेशन के तौर पर नहीं लिया, बल्कि उन्होंने पत्रकारिता को देश, समाज और राष्ट्रीय विचार की सेवा का माध्यम बनाया। सामाजिक और राष्ट्रीय महत्व के विषयों पर उन्होंने सदैव समाज को जागरूक किया। आपातकाल, हिंदुत्व, जम्मू कश्मीर, स्वदेशी, श्री राम जन्मभूमि आंदोलन, जातिवाद, छद्म धर्मनिरपेक्षता, कन्वर्जन, शिक्षा, राष्ट्रीय सुरक्षा और देश के स्वाभिमान से जुड़े अनेक विषयों पर उन्होंने समाज को मतिभ्रम की स्थिति से बाहर निकाला। सामाजिक, राजनीतिक और राष्ट्रीय महत्व के विषयों पर उन्होंने विपुल लेखन किया है, जो आज भी प्रासंगिक है। स्वदेश में प्रकाशित उनकी लेखमालाएं केरल से मार्क, केरल में मार्क्स नहीं महेश, आरएसएस अपने संविधान के आईने में, समय की शिला पर, ये सब बहुत चर्चित हुई। ये लेखमालाएं आज भी पठनीय हैं। मामाजी माणिकचंद वाजपेयी का पत्रकारीय जीवन लगभग 40 वर्ष का रहा। वैसे तो पत्रकारिता में उनका प्रवेश भिंड में ही हो चुका था, जहां वे देश-मित्र समाचार पत्र का संचालन कर रहे थे, लेकिन एक सजग प्रखर पत्रकार के रूप में उनकी पहचान स्वदेश से जुड़ने के बाद ही बनी। 1966 में विजयदशमी के शुभ अवसर पर इंदौर में दैनिक समाचार पत्र स्वदेश की स्थापना हुई। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रचारक सुदर्शनजी की प्रेरणा से प्रारंभ हुए इस समाचार पत्र के संपादक की जब खोज प्रारंभ हुई तो वह मामा जी के नाम पर जाकर पूरी हुई। वैसे तो मामा जी स्वदेश से 1966 से ही जुड़ गए थे, लेकिन संपादक का दायित्व तो उन्होंने 1968 में संभाला। 17 वर्ष तक वे स्वदेश इंदौर के संपादक रहे। अपने संपादकीय कौशल से उन्होंने मध्य प्रदेश की पत्रकारिता में भारतीयता की एक सशक्त धारा प्रवाहित कर दी। मामा जी की लेखनी का प्रताप था कि स्वदेश शीघ्र ही मध्य प्रदेश का प्रमुख समाचार पत्र बन गया।
प्रदेश के अन्य हिस्सों में भी स्वदेश की मांग होने लगी। ग्वालियर से राजमाता विजयराजे सिंधिया की प्रेरणा से दैनिक समाचार पत्र हमारी आवाज़ प्रकाशित हो रहा था। 1970 में राजमाता ने इंदौर प्रवास के दौरान स्वदेश का प्रभाव देखा, तब उन्होंने सुदर्शन जी के सामने प्रस्ताव रखा कि ग्वालियर में भी स्वदेश प्रकाशित होना चाहिए और राजमाता का समाचार पत्र हमारी आवाज़ उसके बाद स्वदेश के रूप में ग्वालियर से प्रकाशित होने लगा। मामाजी से प्रेरित प्रखर संपादक राजेंद्र शर्मा के नेतृत्व में स्वदेश ग्वालियर ने लोकप्रियता के कीर्तिमान रच दिए। राजेंद्र जी बाद में भोपाल आए और भोपाल से उन्होंने स्वदेश की शुरुआत की। इंदौर से सेवानिवृत्त होने के बाद मामाजी ग्वालियर स्वदेश के संपादक, प्रधान संपादक रहे और भोपाल के सलाहकार संपादक के रूप में भी वे रहे। मामाजी अपने जीवन के अंतिम समय तक स्वदेश से जुड़े रहे। पत्रकारिता जगत में मामाजी और स्वदेश एक दूसरे के पर्याय हो गए। मामाजी माणिकचंद वाजपेयी ने स्वदेश के माध्यम से हिंदी पत्रकारिता का वातावरण ही बदल दिया, जो पत्रकारिता कभी भारतीयता के पर्यायवाची हिंदुत्व के विचार से बिचकती थी, उसे सड़ी लाश मानकर घृणा करती थी, अब वही पत्रकारिता भारतीयता और हिंदुत्व के लिए आवाज़ उठा। मामाजी ने कभी अपने सिद्धांतों से समझौता नहीं किया। जब समूची पत्रकारिता भ्रमित होकर भारतीय मूल्यों के विरुद्ध ही प्रचार करने लगती, तब भी मामाजी की लेखनी भटकती नहीं थी। वे धारा के साथ बहने वाले लोगों में नहीं थे। गौ हत्या बंद करने के, के लिए जब दिल्ली में हजारों साधु संत प्रदर्शन कर रहे थे, तब सरकार ने उन पर गोलियां चलवाईं, उनका रक्त सड़कों पर बह रहा था। तब पत्रकारिता का एक बड़ा वर्ग गौ भक्तों के विरोध में खड़ा हो गया। इन साधु सन्यासियों और गौ भक्तों को सांप्रदायिक और दंगई सिद्ध करने का प्रयास, प्रयास करने लगा। तब मामाजी ने मध्य प्रदेश में गौ भक्तों के पक्ष में स्वदेश के माध्यम से आवाज़ उठाई और परिणाम यह हुआ कि मध्य प्रदेश में गौ हत्या रोकने के लिए प्रभावी कानून बन गया। इसी तरह इंदौर में हिंद केसरी मास्टर चंदगी राम के सम्मान में जब शोभा यात्रा निकाली गई तो उस पर लीगी गुंडों ने हमला कर दिया। तब भी केवल मामाजी ही थे जो स्वदेश के माध्यम से लीगी मानसिकता का पर्दाफाश कर रहे थे। श्री राम जन्मभूमि आंदोलन और बाबरी ढांचा गिरने के बाद भी मामाजी की लेखनी ने हिंदू समाज को जागरूक किया और उन्हें कम्युनिस्ट प्रोपोगंडा से भ्रमित होने से बचाया। हिंदुत्व को बदनाम करने के जितने भी प्रयत्न किए गए, मामाजी की लेखनी ने उनकी जमकर खबर ली। अपनी लेखनी से मामाजी ने भारतीय मूल्यों और हिंदुत्व के विरोध में चलने वाले सभी अपप्रचारों का तथ्यों और तर्कों के आधार पर भंडाफोड़ किया।
वर्ष 1975 में मौलिक अधिकारों एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की हत्या कर देश पर आपातकाल थोप दिया गया। इस दौरान सरकार के भय से प्रतिष्ठित समाचार पत्रों और संपादकों की कलम झुक गई, लेकिन प्रखर राष्ट्रभक्त मामाजी भूमिगत रहकर भी लेखन कार्य करते रहे। इंदिरा गांधी की तानाशाही के विरोध में स्वदेश मुखर रहा। परिणाम यह हुआ कि स्वदेश के कार्यालय पर ताले लगा दिए गए। संपादक यानी मामाजी के नाम मीसा का वारंट जारी हो गया। पुलिस ने मामाजी को पकड़कर जेल में डाल दिया। परंतु धुन के पक्के मामाजी कहाँ मानते, उन्होंने जेल में बंदियों को पढ़ाना शुरू कर दिया। मामाजी ने जेल में रहकर के ही हस्तलिखित मीसा समाचार पत्र का प्रकाशन शुरू कर दिया। बाद में जब उच्च न्यायालय के आदेश पर स्वदेश के ताले खुल गए, तब मामाजी ने जेल के भीतर से ही किसी प्रकार संपादकीय लिख करके भेजने की व्यवस्था जमाई और उनकी बेबाक संपादकियों के कारण स्वदेश खूब प्रतिष्ठित हुआ। इमरजेंसी के दौरान लोकतंत्र के सिपाहियों को स्वतंत्र भारत की सरकार ने जिस प्रकार की नारकीय यातनाएं दी, इन पर तो उन्होंने एक अमर कृति ही तैयार कर दी थी। उनकी पुस्तक आपातकाल की संघर्ष गाथा लोकतंत्र की बहाली के लिए किए गए आंदोलन का प्रमाणिक दस्तावेज है। बौद्धिकता का आडंबर रचने के लिए मामाजी ने कभी नहीं लिखा। उनका समूचा लेखन समाज को जागरूक करने के लिए था। उस समय में उन्होंने अपनी सीधी, सहज, सरल लेकिन धारदार लेखनी से पाठकों का दिल जीत लिया था। वे अपने लेखन में आम बोलचाल की भाषा का उपयोग करते थे। वे ऐसी भाषा लिखते थे जिसे सामान्य व्यक्ति भी समझ सके। गंभीर विषयों को सरलता से समझाने के लिए मामाजी अपने संपादकीय और अग्रलेखों में मुहावरों, कहानियों का खूब उपयोग करते। अनेक लेखों में तो उन्होंने लघु कथाएं स्वयं ही रच दी ताकि पाठकों के मन मस्तिष्क तक विषय की गंभीरता को सरलता के साथ उतारा जा सके। यह उनके लेखन की विशेषता थी। उनके आलेख बोझिल नहीं होते थे। पाठकों को बांधने बांधे रखने की कला उनको अच्छे से आती थी। मामाजी संपादकीय अग्रलेखों और संपादक के नाम आए पत्रों को बहुत महत्व देते थे। उनका कहना था कि संपादकीय समाचार पत्र की जान है, वह जितना पढ़ा जाएगा और चर्चित होगा, समझ लो समाचार पत्र उतना ही सफल है। मामाजी पत्रकारिता को अपना करियर बनाने वाले युवकों को बड़ा प्रोत्साहित करते थे। वे पत्रकारिता की चलती फिरती पाठशाला थे। उनके संपर्क में आए अनेक युवकों ने पत्रकारिता में खूब नाम कमाया। उनका एक स्वभाव था, वे अपनी संपादकीय पढ़ने के लिए, प्रूफ सुधारने के लिए जो नए युवा पत्रकार थे उनको दे दिया करते थे और उन्हें इतनी छूट देते थे कि वे उसमें त्रुटि निकालें और बेहिचक उसे ठीक करके छपने के लिए भेज दें।
मामा जी संपादक की कुर्सी पर कभी कभार ही बैठते थे। वे तो इन्हीं नवागत पत्रकारों के बीच में उनके प्रशिक्षण की दृष्टि से अपना समय बिताया करते थे। मामा जी का जन्म 7 अक्टूबर 1919 को आगरा जिले के बटेश्वर गांव में हुआ। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी भी इसी गांव से थे। बटेश्वर में मामा जी और अटल जी का घर आमने सामने है। दोनों ही महापुरुषों का बचपन यमुना जी की गोद में अटखेलियां करते बीता है। 2002 में जब अटल जी प्रधानमंत्री थे तब स्वदेश इंदौर की योजना से दिल्ली में प्रधानमंत्री आवास पर मामा जी का अभिनंदन समारोह अमृत महोत्सव का आयोजन किया गया। उस दिन भाव विभोर होकर छलछलाती आंखों से भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने भरी सभा में मामा जी के चरण स्पर्श करने की अनुमति मांगी। तब वहां स्पंदन कर देने वाला वातावरण बन गया। भारत की राजसत्ता त्याग, समर्पण और निष्ठा के पर्याय साधु स्वभाव के मामा जी के सामने नतमस्तक थी। यह मामाजी का सम्मान, यह मामाजी नाम के व्यक्ति का सम्मान नहीं था, वरन उस लेखनी का सम्मान था जिसने हिंदी पत्रकारिता में भारतीय मूल्यों की स्थापना की, भारतीय मूल्यों को स्वीकार्यता दिलाई। तो ये थे मामा जी और उनकी पत्रकारिता की एक झलक हमने आपके सामने प्रस्तुत करने का प्रयास किया। ऐसे ही किसी और विषय पर, किसी व्यक्ति विशेष पर हम फिर आपके साथ संवाद करेंगे। तब तक के लिए आपसे इजाज़त चाहते हैं। जय हिंद, जय भारत।